चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात मध्य प्रदेश की कर लेते हैं। आपको बता दें, पहले चरण के लिए मतदान जारी है। पंचायत चुनाव के पहले चरण के लिए वोटिंग हो रही है। 11 बजे तक 25 प्रतिशत से ज्यादा वोटिंग हो चुकी है। दोपहर तीन बजे तक वोट डाले जाएँगे। बावन जिलों की 115 जनपद पंचायतों में इस वक्त वोटिंग चल रही है। तो मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव पहले चरण की वोटिंग जारी है। हालाँकि कई जगह पर पथराव की खबरें भी सामने आई, कई जगह हिंसा की खबरें सामने आई है, लेकिन ये अपडेट आपको दे दें कि 11 बजे तक 25 प्रतिशत से ज्यादा वोटिंग हो चुकी है। गाँव इलेक्शन, शहर सरकार, गाँव की सरकार चुनने के लिए बड़ी संख्या में मतदाता अपने घरों से बाहर निकले हैं, वोट डाला जा रहा है। तो ये आप आठ तस्वीरें देख रहे हैं, रतलाम, शहडोल, नेपानगर, भिंड की, इसके अलावा बैतूल, बड़वानी, मुरैना और सागर से भी तस्वीरें देख सकते हैं आप। बड़ी संख्या में लोग, ग्रामीण, ये तमाम मतदाता अपने घरों से बाहर निकले हैं। आज मौका मिला है इन्हें अपनी सरकार चुनने का, शहर सरकार चुनने का, ग्राम ग्राम की सरकार चुनने का। तो इसीलिए बड़ी संख्या में लोग बाहर निकले, अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं और बुजुर्ग भी इसमें दिखाई दे रहे हैं। देख सकते हैं आप तस्वीरें, आठ तस्वीरों के माध्यम से मतदान का ये उत्सव इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। तो मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव पहले चरण की वोटिंग लगातार जारी है। तीन बजे तक वोट डाले जाएँगे और आपको ये जानकारी दे दें कि 11 बजे तक 25 प्रतिशत से ज्यादा वोटिंग हो चुकी है। चलिए और भी ज्यादा जानकारी के लिए भोपाल का रुख करते हैं। संवाददाता आकर्ष शर्मा हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। आकर्ष, जानना चाहेंगे आपसे, आ, क्या कुछ अपडेट है आपके पास, कहाँ इस वक्त आप मौजूद हैं चुनाव को लेकर?
जय, इस वक्त मैं राज्य निर्वाचन आयोग में हूँ और हमारे साथ राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव राकेश सिंह सर हैं, उनसे ही बात करेंगे। सर, काफ़ी उत्साह देखने को मिल रहा है, सुबह से ही हम देख रहे हैं पोलिंग बूथ पर बड़ी संख्या में मतदाता पहुँच रहे हैं। अभी तक कितने प्रतिशत तक जो है मतदान हो चुका है?
देखिए, आज मध्य प्रदेश में सुबह सात बजे से 115 जनपद क्षेत्र हैं जो हमारे, उनमें निर्वाचन की कार्रवाई शुरू हो गई है और अभी 11 बजे तक जो आंकड़े हमारे पास आए हैं उसमें करीब 30 प्रतिशत मतदान हो गया है। और विजुअल्स में हम लोगों ने देखा, आप लोगों के चैनल्स में भी है कि अब मतदान केंद्र में सुबह बड़ी संख्या में लोग मतदान के लिए आए हैं और इसकी गति अभी कुछ देर में और बढ़ेगी। आ, हमारी आज जो निर्वाचन हो रहा है वो 115 जनपद हैं हमारी, जिसमें आ, हमारे बड़ी संख्या में पंचायतें हैं जिनकी संख्या छियासी सौ बासठ पंचायतें हैं, क्षेत्र हैं, और जिला पंचायत के तीन सौ इकतालीस क्षेत्र हैं जिसमें निर्वाचन है। और इन छियासी सौ बासठ पंचायतों में आज जो वास्तविक मतदान है वो तिरासी सौ नवासी, एट थ्री एट नाइन पंचायतों में है, शेष निर्विरोध है। और इस तरह से हमारी जो जनपदें हैं उनमें भी चौबीस सौ इकहत्तर जनपदों में आज चुनाव हो रहा है और ये सब कार्रवाई सुबह से ही चालू है और लगातार मतदान जारी है।
कुछ जगह की तस्वीरें आ रही हैं, सतना की बात करें जहां पर थोड़ा विवाद हो गया है, बड़वानी में लोगों ने बहिष्कार कर दिया, पथराव की भी सूचना आ रही है, तो वहां पर किस तरीके से आपने आवश्यक दिशा निर्देश दिए?
देखिए, सुरक्षा के सब जगह प्रबंध किए गए हैं।
बहिष्कार या इस तरह की छिटपुट घटनाएं हैं, पर हमारे स्तर पे जिला प्रशासन ने वहाँ समझाइश से चीज़ें करने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसी कोई बहुत वृहद ऐसी कहीं सूचना नहीं है। सभी प्रदेश में पूरे मतदान केंद्र जहाँ हैं वहाँ भारी संख्या में लोग खड़े हैं। आपने हमने सभी विजुअल्स देखे हैं। मतदान का प्रतिशत भी अच्छा है और अभी बाय एंड लार्ज बहुत ही शांतिपूर्ण मतदान चल रहा है।
कहीं पर कोई इस तरीके की सूचना कि कोई मतदान को प्रभावित करना चाहता हो, कोई उम्मीदवार या कुछ, कह सकते एक्शन लिए जाएंगे?
नहीं नहीं, इस तरह की कोई सूचना नहीं कि कोई मतदान के प्रभावित करे या मतदान प्रक्रिया में व्यवधान डाले। अगर कहीं अगर ऐसा होगा तो हमारी मशीनरी पूरी तरह से तैयार है। सेक्टर मजिस्ट्रेट है, वरिष्ठ पुलिस अधिकारी हैं, मोबाइल्स हैं और सब तरह से हमने इंतजाम किए हैं, जिसमें जो संवेदनशील मतदान केंद्र हैं वहाँ दो वर्दीधारी पुलिसकर्मी हैं माने और हमारे स्पेशल पुलिस अधिकारी हैं, तो पूरा पुख्ता इंतजाम है।
कित, कितना प्रतिशत जा सकता है, क्योंकि आठ साल बाद चुनाव हो रहे हैं तो उत्साह देखने को मिल रहा है, कितना आपको लग रहा है? और यदि तीन बजे तक भी लोग पहुंचते रहे तो क्या समय बढ़ाया जाएगा?
देखिए, ऐसा है कि सभी मतदान में एक स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है कि निर्धारित समय तक जो लोग मतदान केंद्र में आ जाते हैं उनको पीठासीन अधिकारी पर्ची देते हैं और वो मतदान करते रहते हैं। हमारा तीन बजे तक का समय है, इसके पश्चात उन मतदान केंद्रों में काउंटिंग होगी। मतदान का प्रतिशत बहुत अच्छा है और हमको आशा है कि बहुत अच्छा प्रतिशत रहेगा, यद्यपि निश्चित आंकड़े बता पाना संभव नहीं है।
सबसे बड़ी बात यही है कि सर तीन बजे के बाद जब मतदान गिनती होगी तो उस समय विवाद जैसी स्थिति बन सकती है, तो उस जगह पर आप किस तरीके से मॉनिटरिंग कर रहे हैं कि वहां पर उस समय कोई विवाद जैसी स्थिति न बने, क्योंकि एक चैलेंज बनेगा वो।
देखिए, मतगणना का सबसे बड़ी जो चीज़ होती है वो होती है पारदर्शिता और निष्पक्षता। तो हमारे सभी पीठासीन अधिकारी पूरी तरह से पारदर्शी और निष्पक्ष रहेंगे, तो उनके इस कृत्य से मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बड़ी विवाद की स्थिति कहीं बनने वाली है। तथापि इस तरह के इसके बावजूद भी अगर कहीं कोई स्थिति बनती है तो हमारी मोबाइल टीमें हैं जिसमें पुलिस बल है, सेक्टर मजिस्ट्रेट्स हैं और आजकल कम्युनिकेशन के जो साधन हैं, मोबाइल्स हैं, पाँच से दस मिनट में सब लोग पहुंच जाते हैं। तो हमको पूरी आशा है कि शांतिपूर्ण और निर्विघ्न तरीके से मतगणना का काम भी होगा।
मतगणना का काम भी होगा। तो जय, एक तस्वीर भी दिखाना चाहूँगा, बंसल न्यूज़ पीछे चल रही है और जो सर हैं वो भी देख रहे हैं और यहाँ पर जिस तरीके की तस्वीरें आ रही हैं उसके आधार पर अधिकारी कर्मचारियों को दिशा निर्देश भी दिए जा रहे हैं। यदि कहीं पर कोई छुटपुट विवाद जैसी स्थिति बन रही है तो उसकी भी तुरंत जानकारी बंसल न्यूज़ दे रहा है पल पल की, और यही कारण है कि राज्य निर्वाचन आयोग भी बंसल न्यूज़ लगाया हुआ और लगातार उस पर जो अपडेट है वो ले रहा है। जी जय।
बिल्कुल, बंसल न्यूज के जरिए इलेक्शन से जुड़ा पल पल का अपडेट हम दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं और इसी कड़ी में आपको बता दें दोपहर तीन बजे तक वोटिंग होगी और आज ही मतदान की जो प्रक्रिया पूरी होगी उसके बाद काउंटिंग भी शुरू हो जाएगी। शुक्रिया आपका आकर जानकारी साझा करने के लिए।